अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं लेकर हाज़िर हूँ Degree PART 2 EXAMINATION 2024 Lalit Narayan Mithila विश्वविद्यालय के जितने भी बच्चे हैं उनके लिए वीडियो बेहद ही ख़ास है, क्योंकि इसके अंदर मैंने लाया है UG second part MB Urdu Arts group A to C। ठीक है, याद रखिएगा आज 12 तारीख है, 12 जुलाई 2024। फर्स्ट सिटिंग का ये पर्चा है। साइंस वाले और कॉमर्स वाले का जो 50 मार्क का ऑब्जेक्टिव हुआ था, यानी उर्दू कंपोजिशन, उसका मैंने Answer Key मैंने अपलोड कर दिया है। ठीक है, तो आप लोग उसमें जाकर देख लेना। ये Arts वालों के लिए है, तो देख पा रहे होंगे D 170 है और 173 था आपको Arts और कॉमर्स वाले का। तो चले देखते हैं, 50 मार्क है और क्या सब सवाल पूछा है। लगभग लगभग कुछ ऐसे सवाल आज जो हैं वो आपको कॉमर्स वाले और साइंस वाले बच्चों में जो पूछा गया था उसी हिसाब से इन लोगों का भी है। तो चले देखते हैं क्या सब है। पहला सवाल यहाँ पूछा है कि उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है, तो जवाब हो जाएगा तुर्की। ठीक है, अगला सवाल पूछा है उर्दू के माना क्या है, लश्कर गिरोह। ठीक है, अगला सवाल है, आपको देख पा रहे होंगे, कासिम किस अफसाना का किरदार है? जी आया साहब जो अ, अफसाना है उसका यह किरदार है। अगला सवाल है इनमें कौन अफसाना निगार हैं, तो कौन है? मिर्ज़ा गालिब तो गज़ल गो हैं, ठीक है, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ भी और शाद अज़ीमाबादी भी। तो यहाँ पर इस्मत चुग़ताई जो है ये अफसाना निगार है। ठीक है, तो डी इस करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है गज़ल बेवक्त की रागनी है, ये किसका कौल है? तो ये कौल किसका है? तो मौलाना हाली का है। अल्ताफ़ हुसैन हाली का कहना है कि गज़ल बेवक्त की रागनी है। अगला सवाल है, आपको देख पा रहे होंगे कि मिर्ज़ा नौशा किस शायर की उर्फियत है, तो जवाब हो जाएगा मिर्ज़ा गालिब। अगला सवाल है मीर कल्लू की गवाही किसका इंशाइया है, तो जवाब होगा अंजुम मानपुरी। अगला सवाल पूछा है कि जिंदा नामा किस का शेरी मजमुआ है, तो जवाब होगा फैज़ अहमद फैज़। अगला सवाल पूछा है आपको नाइन्थ नंबर पे कि गुबार खातिर की सिनफी हैसियत क्या है, तो ये एक खतूत का मजमुआ है। ठीक है, गुबार खातिर। अगला सवाल है फैज़ अहमद फैज़ का इंतकाल कहाँ हुआ, तो जवाब होगा लाहौर। अगला सवाल पूछा है आपको रक्स हयात, रक्स हयात के खालिक कौन है? रक्स हयात के खालिक हैं आपको परवेज़ शाहिदी। अगला सवाल है गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है, तो जवाब होगा अरबी। अरबी यानी गज़ाल से निकला है। ठीक है, अगला सवाल है आपको रुबाई में कितने मिसरे होते हैं, तो रुबाई में आपको 4 मिसरे होते हैं। अगला सवाल है सादत हसन मंटो कब पैदा हुए, जवाब होगा 1912 ईस्वी। अगला सवाल पूछा है सर सैयद अहमद खान की विलादत कब हुई, तो जवाब होगा 1817 ईस्वी। अगला सवाल पूछा है मुखम्मस में कितने मिसरे होते हैं, तो मुखम्मस में आपको 5 मिसरे होते हैं। अगला सवाल पूछा है आपको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का तारीख़ी नाम क्या है, तो जवाब होगा फ़िरोज़ बख्त। अगला सवाल पूछा है उर्दू का अफसाना निगारी, उर्दू में अफसाना निगारी का आगाज़ किस सदी में हुआ, तो इसका जो जवाब हो जाएगा आपको 20वीं सदी में। ठीक है, बाज़ाब्ता आगाज़ 20वीं सदी में हुआ था। ठीक है, अगला सवाल है मंटो का पूरा नाम क्या था? तो मंटो का पूरा नाम सादत हसन मंटो। अगला सवाल है, अंजुम मानपुरी की पैदाइश किस ज़िला में हुई? तो जवाब हो जाएगा पटना में। अगला सवाल है आपको, असद किस का तखल्लुस है था? तो जवाब होगा असदुल्ला खान गालिब, यानी डी इस करेक्ट हो जाएगा गालिब। अगला सवाल है, रिसाला अल हलाल किसने जारी किया? तो जवाब होगा अबुल कलाम आज़ाद। अगला सवाल है, कलीम आजीज़ का ताल्लुक किस रियासत से था? जवाब होगा बिहार, बिहार रियासत से इनका ताल्लुक था। अगला सवाल है, ख्वाजा हैदर अली आतिश का तखल्लुस क्या है? तो देखिए मैंने जवाब ही बोल दिया, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आतिश। अगला सवाल है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पैदाइश कहाँ हुई? तो जवाब होगा मक्का में। ठीक है, अगला सवाल पूछा है आपको, मजाज़ लखनवी का इंतकाल कब हुआ? तो इसका जो जवाब हो जाएगा आपको 1955 ईस्वी। अगला सवाल है, परवेज़ शाहिदी का असल नाम क्या है? जवाब होगा सैयद इकराम हुसैन। अगला सवाल है, गज़ल में कम अज़ कम कितने अशार होते हैं? जवाब होगा पाँच। अगला सवाल है, आवारा किसकी नज़्म है? तो जवाब होगा मजाज़ लखनवी। अगला सवाल है आपको, शायर की तमन्ना किसकी नज़्म है? जवाब होगा मज, जमील मजहरी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, जमील मजहरी तीसवां का आंसर हो जाएगा। अगला सवाल पूछा है आपको, साज़ मुस्तकबिल किस शायर की नज़्म है? जवाब होगा परवेज़ शाहिदी। अगला सवाल है, मुशरिक मशरिक की ज़िद क्या होगा? तो मशरिक मगरिब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है, आसमान की ज़िद क्या है? तो जवाब होगा आसमान का ज़मीन होगा। ठीक है, अगला सवाल है, दवा की जमा क्या हो क्या है? तो दवा जो है वो अदविया। ठीक है, अदविया जो है ये आपको जमा है। ठीक है, वैसे दवाएं भी हो लिख सकते हैं, लेकिन ये अदविया दिया हुआ है तो अदविया ही हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल जो पूछा है आपको, हकीम की जमा बताइए। तो पैंतीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी हिकमा। ठीक है, अगला सवाल पूछा है आपको, दर्जा ज़ैल में कौन मुज़क्कर है? मुज़क्कर इसमें मोती हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, मंदरजा ज़ैल में से कौन मुअन्नस है? तो मुअन्नस आलिमा हो जाएगा। ठीक है, आलिमा जो है मुअन्नस हो जाएंगी। अगला सवाल है, लफ्ज़ शायर से मुअन्नस क्या होगा? तो शायर शायरा हो जाएगा। अगला सवाल है आपको, गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफिया हम रदीफ़ हों क्या कहलाता है? तो जवाब होगा मतला। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है, गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है या रखता है, तो जवाब हो जाएगा मक्ता। अगला सवाल है आपको, साज़ मुस्तकबिल की सिनफ़ी हैसियत क्या है? तो साज़ मुस्तकबिल एक नज़्म है। अगला सवाल है आपको, दर्जा ज़ैल से नज़्म निगार कौन है? तो ज़ैल में से नज़्म निगार कौन है? बयालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी मजाज़। ठीक है, अगला सवाल है आपको, लहद में क्यों न जाऊँ मुँह छुपाए, भरी महफिल से उठाया गया हूँ, ये शेर किसका है? जवाब होगा शाद अज़ीमाबादी। अगला सवाल है, आपके निसाब में मंटो का कौन सा अफसाना शामिल है? तो जवाब हो जाएगा जी आया साहब। अगला सवाल है आपको, मोमिन खान मोमिन की पैदाइश कब हुई? ठीक है, तो अठारह सौ ईस्वी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला जो सवाल है, मोमिन खान मोमिन कहाँ पैदा हुए? तो जवाब हो जाएगा आपको दिल्ली में। अगला सवाल है, नगमा इल्हाम किसका शेरी मजमुआ है? जवाब होगा शाद अज़ीमाबादी। अगला सवाल है, मिर्ज़ा गालिब की वफ़ात कब हुई? तो जवाब हो जाएगा अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी। और आहंग किसका कलाम उनचासवां सवाल पूछा है, आहंग किसके कलाम का मजमुआ है? तो जवाब हो जाएगा मजाज। और आखिरी जो है आपको पचास नंबर सवाल पूछा था कि आपके निसाब में किसकी गज़ल शामिल है? तो आपके निसाब में किसकी गज़ल शामिल है? तो आप देख लेना, वैसे मैंने तो मोमिन खां मोमिन लगा दिया है, आप देख लेना कि आप लोगों का क्या सब था। पा, पार्ट टू में किस आ, का गज़ल शामिल है। मेरे ख्याल से मोमिन ही है और मोमिन ही आप लोगों का आंसर हो जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए Hindustani Education. मिलता है अगले वीडियो में। गुड बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।